नमस्कार मेरा नाम अजीतर पाठी इस्टार इन्टार में आपका स्वागा लेने और यहां पर सेवा करने का उसर आप सब को प्राप्त हुआ है इसके लिए मैं आप सब कहने से इबादन करता हुए कि भायोगे लो कि कुछ लोग होते हैं जो कि अपने किर्टियों से पाप का गणा इतना भर लेते हैं कि वहां स्वयम के लिए तो पैचान का संकत खड़ा करते हैं तो इस समाज के लिए भी प्राप्त है ऐसे ही जैसे चौदा के पहले देश के सामने खड़ा किया था तो श्रूब लें सत्रा के पहले प्रदेश के अंदर भी और चित्रपूर के अंदर भी एस्पी थी आज जब देश बदल चुका है तो उस्तर प्रदेश कहां से पीछे रहने वाला था अज बैस्वित अस्तर पर भारत का सम्मान बढ़ा है भारत को और प्रहान दकली मोदी जिए वो बैस्वित लीटर की रूप में लोग मानिता दे रहे हैं सम्मान दे रहे हैं भारत के बारे में लोगों की थाना ही बदली है आज जब भारत के बारे में दुनिया अच्छा होती है तो भायो बेनो 140 करोण की आबादी का सुमान पता है भारत का नौजवान जब दुनिया के इंतर कहीं जाता है सम्मान की दिस्से देखा जाता है देश के इंतर लीडर्शिप कैसे होनी चाहिए आजादी के मुष्ट सौ उसका एक आपने देखा हो का कैसे आजादी के मुष्ट सौ करेकरम में जब देश आजाद हुआ था उनिस्सो से नारीस में वो सायूज़क्यम साक्सी नहीं थे हम ऐसे ज़्यादा तर लोगों का तब जनूप भी नहीं हुआ था और उस समय जो सरकार भी जिनके हाथों में सब्ता आई थी वे लोग सब्ता समादे में इतने मस्मूब थे कि देश को उस आनुप के साथ जोड़ने की पुर्षट कहा थी देश आजाद हुआ था कठिन परस्तितिया थी नहीं देश की भाज़न की करास्ती से एक बड़ा चेदर करा रहा था भायो वे नो लेकिन जब देश अपनी आजादी का अपरित महत्सों मना रहा है और समय देश के सुसी प्रभान मंत्री ने बारत की 140 करोड़ लोगों को देश की आजादी के अपरित महत्सों के साथ हुआ हर घर के रंगा के नातिम से जोड़ने का कारिक या था यही यही त को सच्चा दोग संत्र है जिसमें महत्सों के साथ खुशी के साथ हर एक को जोड़ देना और संकर्ट के समय स्वयम आगे आकर के लोगों का सफल बानने की हिम्मत करना है कि दोनों आपने देखे होंगे करोना काल खंड में प्रगान मंत्री मोदी जी अकेले लिकलते थे कि बात आई आजादी के अव्मित महत्सों के अग्रेश को एकशुच को करके इस पर देश को सब्सक्राइब साहर सामिल करके अधार के आजादी के मुद्फ मौद च्ब्रुके साहां करने का ना का कि आथ आज क्या नहीं है भारत में है अपढ़ बंद रहे हैं है को एक्ष मात्य मारा है एरपोर्ट बन रहे हैं बड़े वड़े संस्थान तयार हो रहे हैं कि विरासत का सम्मान हो रहा है कासी में कासी विश्व नखां तो युद्या में इसे राम जनुम्वज पर कौन राम ने खौस्टे मंदिर के लिख्मान कर रहे हैं है और हमारा चित्रपूर धाम भी फिर से अपनी प्रातन पैचान को बनाये रखने के लिए आगे बढ़ता है कि चित्रपूर धाम के साथ साथ इस धर्थी को सभा के है मारसी भालमी की की पावज जनुम्वज भूमी भी इसी जन्पत में लालापूर में आता है लालापूर को प्रेटल के से विक्सित करने का कान जान है और भाई हो है नो को पोचिए संथ तोलसी दाज सी की पावज जनुम्वज राजापूर भी इसी जिट्रपूर जनुम्वज है इस तो नहीं कितना वड़ा सौन्ट दोग है संस्कृत का रामेड का पहला मौलिक ग्रंथ जिस तरकाल दरसी दिशी ने पुचा था लिखा था ऐसे मरसी पालमी की किपावज भूमी लालापूर भी चित्रकूर में और आधनी काल में तब देश गुलाम था गुलामِّ के उस कारठ़ंसे देश को मुख्त करने के लिए उस समय। रामा चरितर मानस को अवधी वहाँ सामेह्निगने का कारे। और जंचन के मात्यम से रामेलाउंप़ी मात्यम से राज़्तिय sufद करने का कारे। जिस तरकाल दर्सी संत ने किया था ऐसे संत पुंसी कादसी की पावन जन्द वूइब इसी चंटर में आता है और मैं इसी ने कहला हूँ कि आँका रजलज यहां का कड़कर परोराम की परस से संतित है आज उसको मेसूस किया जा सकता है पुझे संत जन बैठे हैं कि जब कामतगिरी की परिकर्मा करते हैं जब लोग परिकर्मा करते हैं तो अपने एक स्वास में उसस्तंतर को मैसूस करते हैं जहां पर पुल्सी दाजिकों बर्मांची की किरवासे बर्मांग्राम और दक्षिवन जिलेद साथ साथ दर्संती हैं यह वहीं धर्थी है अले एक चमतकारों से भरी भी दर्थी हैं लेकिन बीच के कालखंड में पहचान का संकट खड़ा कर गिया था इस दर्थी के सामने मुझे याद है छे वर से पहले जब मैं यहां आया था कि मैंने कवे इसे ट्रपूर्ट नाकर विकास क्यों नहीं हुआ है का साथ छे बजे के बाद निकलने किस्ति नहीं होती है कौन खरंपूर्शं कही है तो कि कौन से सzego रखिए हैं कि जो उस समें घॉलित को उतला करने और आजसे बैयक पाडियों को यहां के नागलिकम सब्सक्राइब और उख्यों वरस के भाद मैं आपकी लीचमांवओं का है Is कहा है कि प है होट्थर्प्रदेश माथिया मुख granda विजय उत्सों का कारिकरण एक चत्रपोड की पैचार बढ रही है कि पहला ऐसा यह बोड पहाड़ी की चोटी पर टेवल टॉट इरफोर्ट जिसको कहते हैं पहाड़ी पी चोटी पर यह बंदा है वे चत्रपोड की एरफोर्टे बात सेंग रिसी वर वाई सेवा से जोड़नीगी त्यारी कर रहे हैं और बंदेल खंड एक्सप्रेस आपने देखा ना किसे लोग चले बंदेल खंड एक्सप्रेस दॉड़ता है भाई होगे नो दिल्ली की दूरी मात छे घंटे की कर दिया है और एक गंटे से कम समय में आप दिल्ली पहुंचाएगे एक्सप्रेस आई ले से चुत्रपूट के बीच में एक और जो की कलियरा हम बना रहे हैं कनेक्टिविटी को भूर लें से करेंगे भी और साथ इसको बहतरी तरीके से आगे बढ़ाएंगे अनएक उड्योग लगी डिफेंस को रिडोर के भी डिफेंस के समंदी रक्साज पादम से समंदी उद्याव में हां लगेंगे यह सारे नौजवानों को नौक्रियों रोजगार मिलेगा जो यहां पहले से ब्यापार कर रहे हैं उनकी ब्यापार को आगे बढ़नाने बढ़ाने में मनद पिलेगी और चित्रफूर्ट के अंदर की कंजेशन को तोर करने के लिए रिंग रोड की भी पोचना यहां पर हो चली थी पहली रोपे उत्तरफ देश हैं यहीं पे परिकर्मा मारका पर है और भायोगे नो इसी लिए आत्मे कहने के लिए आयो हम लोगों ने चित्रफूर्ट कि विकास के लिए विकास के लिए विकास का एक बोड़ भी बना दिया है मैं तो इस बार सोच रहा था कि चित्रफूर्ट में थोड़ी आवादी और होती अगल बगल की और के कुछ गाउं आ जाती तो इसको पुरा नगर निगम बनाकर कि स्मार्ट सिधी के रुपने दिश्चा लेकिन भायोगे नो आएगा धेरे धेरे करके वो समय जरूर लेकिन एक सरकार वहाँ जो विकास कर भ्यान की चित्रफूर्ट को उसकी मौनिक पैचान को देने का कारे थी चित्रफूर्ट को धकैपों से मुक्त करके अप्राभियों से मुक्त करके फिर से सनातन इस तो धर्म की पवित्र अस्थल के रुपे स्थापित करने का कारे की व सब्सक्राइब करते रहे हैं रामेड वेवों की सुर्वाद डॉक्टर लोहिया ने की और यह भवन बना है यह भी डॉक्टर लॉहिया ची की पेड़ना से बना लेकिन समाजवादी पार्टी कहती है कि राम तो थेई नहीं वितर्थ है अयोद्या में राम वक्तों के बारे में अनलकर फिल्मणिया करेंगे राम एड के बारे में और संब तूस्ती दाज्जी के राम जेटर बार्ट मानस के बारे में अनलकर फिल्मणिया करेंगे यह आज की समाजवादी पार्टी इनको राम जेटर मानस अच्छा नहीं लगता के रामेड अच्छा नहीं लगता यह लोग मार्टी बारे में की का समाज नहीं कर सकते yeah बेरोग माद्टिय संथ तो इसी नाजी का सम्मान नहीं कर सकते ये प्रहुर्वर्वर्वर्वर्व की प्रति आस्ता तो दूर प्रहुर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्व इनकी सोच में नकारतमता है। इनकी सोच में अहजगता इनकी सोच में वायता है। ये परिवारवादि लोग ہیں। अपने परिवार के बारे में मात्र सोच्ष नहीं है और किसी सच्ची आत्में को बिसी संतों को अपना हिल्द्फित्र नहीं मनाते हैं कि आगे से वां टकाय्त को अपने कले का हार वना करके जंता का सोफोन अभ्यापारियों को सोफ़न कर वाने के लिए उनको चरने खाने के लिए चोड़े लेते हैं अगर जिसले भाइयो मैं को आज मैं आपके पास आयों आप से कह दें आज अमारे स्टिट्रपोर्ट वासियों को किसी गरीब को उप्चार के लिए तरसना नहीं पड़ेगा पांच लाग रुप़े की आईस्मान भारत की जो गारंटीस को हाथ पर दे दी गई है पांच लाग रुपे की आईस्मान भारत की बीमा का लाएं किसी गरीब को भूकों नहीं सोना पड़ेगा क्योंकि लगातार सरकार पिसने तीन वर्से गरीम है रासन के सुझदा का लाग हर नागरी को देने का कारे कर वही जिन्ते जरुष मंदेन को प्लब्त करवाने का कारे कर वही है किसी दिनासित मैला को किसी लिप्यांद जन्को किसी बिर्त जन्को जो भी पातरता की सेड़ीं में आते हैं उन्हें 12,000 रुपी सालाना पिंचन की स्विप्दा का नावर सरकार दे रहे हैं डवल इंचन की सरकार दे रही है जिन लोगोंने आपको एक-एक बूर्त पानी के लिए तर्षाया है आज उनको एक-एक भोड के लिए तर्षाईये यही अवसर होता है पानी पहुचाना चाहते हैं आपके घर में जिससे पहन बेटी को अपने सिर में गगरी लेकर कि दो किलो मिटर पांच किलो मिटर दूर से ला जाके जन पहने के लिए मज़़ूर नहीं होना पड़ेगा यहां कि युषि कारेकरों में आते हैं देखे जोनीन सब्सक्राइएए सबस्क्राइए लएं कारिकरों में आते हैं तो उसी गगरी से सांपों जाके मार भी खाते हैं लेकिन आज वा नौबत नहीं है और इसके वहीं में नो आज में आपके पार साया हूं चित्रकूर जन नगर भी और जनपत हमारे ने बहुत हैं आज हमने नगरों की विवस्ता वो बदला है याद प्यापारी को प्यापारी का म्यार फोड के मातियम से हमने दस लाग रोपे की सुरक्सा भीमा दिया है कोई आपदा आ जाए कोई तुर्गतना गटिक हो जाए दस लाग रुपे उस्प्यापरी परिवार को सासं देते हैं पट्री व्योसाईयों को पीम सनीदी योजना का लाते दी है प्याज मुख्त रिण फर पट्री व्योसाई को जो भी आविदन करेगा उस्प्सर बैंकों की मात्यल से सरकार के लाने का कारी कर वही है सहर आज गंदगी के डेर नहीं जब में चित्र पूट आया था चित्र पूट्राइब तक चुड़ा था अजवच्छं सुन्दर लिखते हैं जन निकाठी की विवस्ता हो रही है स्ट्रीट लाइन एक जैसी दिकती है धोजिए अगरी कुल होने भी खुखने की तर्साया है इस समय है सही तरीके से एक वोट इचोट ऐसी मारिये कियाने वादे समय में कोई राजनीती में प्राधिक राजनीती का प्राधिक रन करने राजनीती को उसरवादिता में बदने राजनीटी को परिवारबाद और जादिवाद का गड़ बनाने का दुस्ता हस न कर सके और भाईों मैंनों जिस दिन हम इन कम्यों को दूर कर देंगे दिकास आपको आने से कोई रोक नहीं पाएगा और इसलिए मेरी आप सबसे पीन है अब ये कुछ देर बाद चुनाओ पर चार पंड़ हो जाएगा परसों आपको नगर में काए चुनाओं में सेकिट भेच का मदान करना है जो ये चर्ण में मतनाओं करना है इसके लिए भारतिये जनता पार्टी ने चत्रपूर धाम से ये नगरपारी का करवी है इससे सही नरेंद्र पुप्ता को अपना प्रत्यासी पना करके फिर से आपके सिवा में नगर तंकाइब मौँसे से ये प्रिवेदी कौना प्रत्यासी नदा याह प्रॉष्यक्व करते हैं